हेलो दोस्तों, welcome to new chapter. Okay, new chapter is the force and motion. Okay, and it comes under the kinetics, not kinematics. अब हम फोर्स को भी इन्वॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हमारा चैप्टर है Newton's law, Newton's law of motions, ठीक है। अब हम फोर्स को भी इन्वॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी तक हमने जो कुछ भी पढ़ा वो सिर्फ वेलोसिटी और टाइम, एक्सेलरेशन, ठीक है, इन सब का कॉम्बिनेशन पढ़ा। हमारी अभी तक की जो पढ़ाई थी या जो स्टडी थी फिजिक्स की, उसमें इन्हीं तीन, तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन था। अभी तक फोर्स इन्वॉल्व नहीं हुआ था, ठीक है। तो अब हम फोर्स को इन्वॉल्व करते हैं और हमारा, अ, हमारे जो ये रियल लाइफ के जो प्रॉब्लम होते हैं जनरली इस अर्थ पर पाए जाने वाले, वो न्यूटन्स के लॉ से गवर्न होते हैं, ठीक है। थोड़ा रिपीट करते हैं कि हमने अभी तक क्या-क्या पढ़ा। तो हम लोगों ने कुछ चीज़ें पढ़ी थी, थोड़ा सा आपको उसके, उसका रिवीजन करा देते हैं। हमने पढ़ा कि वेलोसिटी जो होती है वो होती है चेंज इन डिस्प्लेसमेंट और change in time, means the time rate change of the displacement, okay, not distance. Distance और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है हम अच्छी तरह से आपको समझा चुके हैं। स्पीड, स्पीड जो होती है किसी पार्टिकल की जब वो मोशन करता है तो वो होती है distance upon change in time. यहाँ वेक्टर नहीं आता है, total distance upon divided by the कह सकते हो टोटल टाइम टेकन, ओके। और वेलोसिटी जो होती है वो होती है net displacement divided by the time taken, okay. The, the rate of, इसको, इसको ऐसे लिख सकते हो, limit Time t tends to zero delta S displacement upon delta time, ऐसे भी इसको लिखा जा सकता है। और एक्सेलरेशन क्या होता है हमारा? एक्सेलरेशन जो होता है वो होता है time rate of change of, time rate of change of velocity, यानी change in the velocity divided by the time, जो टाइम लगा, ठीक है। और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो d by d t d S by d t और d two S by d t two, ये एस डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। तो याद रखना कि एक्सेलरेशन और वेलोसिटी जो होती है वो वेक्टोरियल क्वांटिटी होती हैं, और जो स्पीड होती है, स्पीड वो हमारी एक स्केलर क्वांटिटी होती है, उसमें डायरेक्शन नहीं होती है। ये सब चीज़ें आप पढ़ चुके हैं। अच्छा, थोड़ी चीज़ें और देखते हैं। एक्सेलरेशन हमने अभी पढ़ा, हम जानते हैं जैसा कि d v by d t means velocity का टाइम के रिस्पेक्ट में रेट, चेंज ऑफ रेट और डेरिवेटिव कह सकते हो। अगर मान लो पार्टिकल हमारा रेस्ट पे हो, पहली कंडीशन ज़रा देखो, एक चीज़ यहाँ पर देखते हैं इसी क्वेश्चन में कि अगर पार्टिकल हमारा जो पार्टिकल है वो रेस्ट में है, नंबर वन रेस्ट में है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि उसकी वेलोसिटी ज़ीरो है। तो ज़रा यहाँ पे रखोगे इस इक्वेशन में तो क्या आएगा, यहाँ से आएगा एक्सेलरेशन हमारा ज़ीरो है। और अगर हमारा जो पार्टिकल है वो कांस्टेंट मोशन से चल रहा है, यानी उसकी जो वेलोसिटी है कांस्टेंट वेलोसिटी, उसकी जो वेलोसिटी है वो हमारी कांस्टेंट है, यानी v जो है वो एक कांस्टेंट है। कांस्टेंट को थोड़ी देर के लिए के मान लेते हैं। तो ज़रा इस पर रखो तो एक्सेलरेशन जो हमारा आएगा क्या आ जाएगा, d by D T, और वेलोसिटी कांस्टेंट हो गया, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव जो होता है वो जीरो आता है, यानी एक्सेलरेशन जीरो। तो हमको दो चीज़ें समझ में आई कि अगर पार्टिकल हमारा रेस्ट में है तो भी एक्सेलरेशन जीरो रहेगा, और अगर पार्टिकल हमारा कांस्टेंट मोशन, कांस्टेंट वेलोसिटी से मोशन कर रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मोशन कर रहा है तो भी हमारा एक्सेलरेशन जीरो होता है, ठीक है। अगर एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो इसका मतलब है कि वेलोसिटी बढ़ती जा रही है, और अगर एक्सेलरेशन निगेटिव है जिसको डिसेलरेशन बोलते हैं, इसका मतलब है कि वेलोसिटी हमारी टाइम के साथ कम होती जा रही है। तो ये तो हम हमने बेसिक चीज़ें अभी पहले भी पढ़ रखी हैं, ठीक है। तो वही हम एक बार रिमाइंड करा रहे थे आपको।
अब मेन पॉइंट पे आते हैं, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशंस, है ना। तो असल में फिजिक्स की जो ब्रांच है जिसमें कि हम लोग न्यूटन्स लॉ को अप्लाई करते हैं, है ना, उसको बोलते हैं न्यूटोनियन मैकेनिक्स। उसको क्या बोलते हैं? न्यूटोनियन मैकेनिक्स। इसको जहाँ जहाँ पर हम लोग न्यूटन्स लॉ लगाते हैं उसको हम लोग न्यूटो न्यूटोनियंस मैकेनिक्स बोलते हैं। एक्चुअली तीन प्रकार की मैकेनिक्स होती है, थ्री टाइप की। एक होती है न्यूटोनियन मैकेनिक्स, एक होती है रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स और एक होती है हमारी क्वांटम मैकेनिक्स। अर्थ की सारी प्रॉब्लम जो भी अर्थ लेवल पर है, जैसे कि हमारी आ, सारी नहीं कह सकते हो, जैसे कि गाड़ी का मोशन, कार का मोशन, बाइक का मोशन, किसी पार्टिकल, बड़े पार्टिकल का मोशन, या कह लो बहुत छोटे पार्टिकल का भी मोशन, जहाँ तक हो सकता है कि जो अर्थ की जो रियल प्रॉब्लम है ना वो न्यूटोनियन मैकेनिक्स से सॉल्व हो जाती है। जब रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स का क्या है कि ये त, ये उन पार्टिकल्स के लिए अप्लाई होता है जिसमें रिलेटिव जो स्पीड है, यानी कि जो बॉडी की जी की जो अप्रोच जो स्पीड है या जो डिपार्चर की जो रिलेटिव जो स्पीड्स हैं वो वो करीब लाइट के स्पीड, लाइट की स्पीड जानते हो ना, जिसको सी बोलते हैं, three into tens power eight metre per second. तो इनके अगर आसपास होती हैं या इनसे मिलती जुलती हैं, इनके टेंथ या हंड्रेड पार्ट भी होती हैं, तो वहाँ पर हम आइंस्टीन की special theory of relativity apply करते हैं और उस फिजिक्स की ब्रांच को बोलते हैं हम रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स। जैसे इसका इस्तेमाल मेनली एस्ट्रोनॉमिकल बॉडी जो होती हैं, अंतरिक्ष बॉडी, उनकी स्टडी में किया जाता है, ठीक है। और ये जो क्वांटम मैकेनिक्स है ये भी फिजिक्स की एक ब्रांच है जिसमें कि इलेक्ट्रॉन या इससे नीचे जो पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, बहुत सब एटॉमिक पार्टिकल कह सकते हो, जब उनके स्टडी करते हैं तो हम क्वांटम मैकेनिक्स इस्तेमाल करते हैं। बाकी अर्थ पर जो मेजर प्रॉब्लम है ये सब न्यूटोनियन मैकेनिक्स यानी न्यूटन के के जो लॉज हैं उनसे हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। जैसे कार की स्पीड है ना, कार का एक्सेलरेशन निकालना या आईसी इंजन कह सकते हो, मतलब किस आईसी इंजन, ट्रक, ये जो भी हम लोग अर्थ पर इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल की बात नहीं कर रहा हूँ, मोबाइल में बहुत इलेक्ट्रॉनिक्स है, वहाँ पर क्वांटम मैकेनिक्स का इस्तेमाल होता है, लेकिन ये जो बल्क मोशन वाली जो प्रॉब्लम्स हैं, इनको हम लोग बल्क जो बॉडीज है ना, इनका जो मोशन जब हम लोग स्टडी करते हैं तो न्यूटन्स लॉ ही इस्तेमाल करते हैं और इससे हमारा काम चल जाता है। तो ये तो तीन ब्रांच हैं और इनके बारे में थोड़ी बहुत हमने आपको बता दिया। तो हम यहाँ पर न्यूटन्स लॉ के बारे में पढ़ेंगे, तो कौन-कौन से लॉ हैं वो हम जानेंगे। तो शुरू करते हैं न्यूटन का फर्स्ट लॉ। न्यूटन का फर्स्ट लॉ जो है, याद नहीं करना है, जस्ट समझना है। जैसे आप कोई बॉल लो, एक फुटबॉल लो और उसको फर्श पे, ये जैसे ये एक बॉल हुआ है ना, ये एक बॉल है, और हम इसको जैसे, पता नहीं आपको दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा, ऐसे मेज पे चलाते हैं और कुछ देर बाद ये बॉल रुक जाती है, ठीक है। अगर हम इस बॉल को ऐसे रखे रहते हैं तो भी ये बॉल अपनी ही, ये जो बॉल है अपनी ही जगह पे रुकी रहती है। और जब हम इसको चलाते हैं तो देखते हैं कि कुछ देर बाद बॉल रुक जाती है। आप किसी मैदान में भी इसको इसको लेग से किक करिए तो बॉल, फुटबॉल कुछ दूर तक जाएगी, उसके बाद रुक जाएगी। तो इस ऑब्जर्वेशन से ये चीज़ समझ में आई है कि बॉडी अगर रेस्ट में है, कोई भी बॉडी रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहनी चाहिए। अब ये बात अलग है जैसे कि हमने ये बॉल यहाँ पे रखी थी, कभी-कभी रेस्ट में नहीं रहती है, ऐसे रखी और कुछ स्लोप हुआ, कुछ ढलान है, तो हमने तो रेस्ट पे रखी, लेकिन पता चला ढ-, ढलान के चलते ये आ, मोशन करने लगती है, रेस्ट में नहीं रहती है। या अगर तेज़ आंधी आई, ज़ोर से हवा चली, तो भी ये बॉल रेस्ट में नहीं रह पाती है और मोशन करने लगती है। तो ये तो बात जाहिर हुआ कि जैसे ढलान है तो ढलान में बॉडी रेस्ट में रहती है, रखते हैं, लेकिन वो रहती नहीं, वो मोशन करने लगती है, क्योंकि वहाँ पर एक फोर्स काम कर रहा होता है जो कि उसको नीचे की ओर खींच रहा होता है, ढलान के नीचे की ओर, वो है ग्रेविटेशनल फोर्स। और जैसे हम लोग ये बॉल को रखें, वो तेज़ हवा चल रही है तो हवा का फोर्स वो उसको मूव करा रहा है, बॉडी रेस्ट में नहीं रह पाई, या कह दो बॉल रेस्ट में नहीं रह पाई। तो इसका मतलब है कि अगर ये एक्सटर्नल फोर्स ना होते तो बॉडी हमारी रेस्ट में रहती। समझ में आया? तब तो ये रेस्ट में रहती ना। तो इसका मतलब कि अगर कोई बॉडी या कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो उसको रेस्ट में रहना चाहिए, अनलेस उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो तो। ठीक है, तो बॉडी अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहनी चाहिए। अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स लगेगा तो वो मूव कर जाएगी, लेकिन अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगेगा तो वो रेस्ट में ही रहेगी। एक्सटर्नल फोर्स कुछ भी हो सकता है। इसी प्रकार अगर कोई ये बॉल है जैसे, और हमने मैदान में किक से मारा और बॉल को हमने एक वेलोसिटी दी, कुछ कुछ देर बाद देखते हैं कि बॉल जाकर रुक जाती है, बॉल जाकर रुक जाती है। तो क्यों रुकी? मान लो हमने बॉल को इनिशियली स्पीड v दिया और बाद में देखते हैं कि बॉल ऐसे मूव करते करते और यहाँ पे आकर रुक गई। तो क्यों रुक गई? क्योंकि इस पर कुछ एक्सटर्नल फोर्स काम कर रहे थे, बाहरी फोर्स जो कि इसको रोक रहे थे। कौन-कौन से हो सकते हैं? जैसे एयर फ्रिक्शन, जो हवा चल रहती है मैदान में या फील्ड में, उस जो एयर, जो एटमॉस्फेयर की जो, जो एयर है वो उसका फ्रिक्शन उसको रोक सकता है, उसको हमेशा रोकने का प्रयास करता है। दूसरा, सरफेस और बॉल के बीच में जो फ्रिक्शन होता है ये इसको रोक रहा है। तो ये, ये जो फोर्स हैं अपोजिट, अपोज कर रहे हैं जो उसके मोशन को, वो उसकी वेलोसिटी को घटा के धीरे से जीरो पे ले आते हैं। कुछ दूर जाती है बॉल रुक जाती है। लेकिन कल्पना करो कि कोई फोर्स काम ना कर रहा हो एक्सटर्नल बॉडी पर, उस बॉल पर कोई फोर्स काम ना कर रहा हो, तो यानी कि उस बॉल को अगर हमने वेलोसिटी v दी थी तो हमेशा उसकी वेलोसिटी v ही रहनी चाहिए और वो ऐसे ही मूव करती रहनी चाहिए इनफाइनाइट डिस्टेंस तक।
ठीक है, अगर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी v है, बॉडी की वेलोसिटी v है, जो कांस्टेंट वेलोसिटी है, अगर उस पर कोई फोर्स ना काम कर रहा हो एक्सटर्नल, तो कोई एक्सटर्नल फोर्स उसको डिस्टर्ब ना कर रहा हो तो उसकी वेलोसिटी वही v ही रहेगी और वो इनफाइनाइट डिस्टेंस तक ट्रेवल करेगी उसी कांस्टेंट स्पीड v से। तो यही है न्यूटन का फर्स्ट लॉ कि अगर कोई बॉडी रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहेगी, और अगर कोई बॉडी किसी कांस्टेंट वेलोसिटी v से मूव कर रही है तो हमेशा v से ही मूव करेगी, अनलेस उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो, एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो। अगर एक्सटर्नल फोर्स ऐसा है कि जो उस बॉडी के मोशन को अपोज करेगा तो वो धीरे-धीरे रुक जाएगी अगर मोशन में है। और अगर एक्सटर्नल फोर्स का इफेक्ट कुछ ऐसा है कि उस बॉडी को मूव कराने में हेल्प करेगी, जैसे आंधी और बॉल हमारी रखी है और आंधी आई और उसको भगा ले गई, तो इसने हेल्प किया मोशन करने में, तो वेलोसिटी बढ़ जाएगी, रेस्ट में बॉडी नहीं रह पाएगी। लेकिन अगर एक्सटर्नल फोर्स कोई काम ना कर रहा हो, net external force, net external force यानी बाहरी फोर्स और उनका नेट इफेक्ट, नेट इफेक्ट जो काम कर रहा हो, अगर वो जीरो हो, कोई बाहरी फोर्स बॉडी पर काम ना कर रहा हो या बहुत से फोर्स काम कर भी रहे हों लेकिन उनका नेट इफेक्ट जीरो हो, तो वो बॉडी अगर रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगी, और अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करती रहेगी। ठीक है, तो यही है हमारा न्यूटन का फर्स्ट लॉ। समझ में आया? अब फोर्स क्या है तो बताते हैं थोड़ा बहुत। न्यूटन का फर्स्ट लॉ समझ में आ गया ना बिल्कुल, कि अगर हमारा कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो उसको रेस्ट पर ही रहना चाहिए, अगर उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स काम ना कर रहा हो तो। और अगर कोई हम और अगर ऑब्जेक्ट हमारा या बॉडी हमारी अगर एक कांस्टेंट स्पीड v से जा रही है, कांस्टेंट स्पीड से जा, we no, we should not call speed, we should call velocity. तो अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रही है तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी v से ही मोशन करती रहनी चाहिए तब तक जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो। एक्सटर्नल फोर्स क्या होता है? एक्सटर्नल जो फोर्स होता है वो बॉडी की वेलोसिटी को चेंज कर सकता है, बॉडी की वेलोसिटी को चेंज कर सकता है।
ठीक है, अब फोर्स के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। फोर्स, न्यूटन का हमने फर्स्ट लॉ समझ लिया है, अब थोड़ा फोर्स के बारे में जानते हैं। फोर्स क्या है? तो फोर्स जो होता है वो किसी बॉडी की वेलोसिटी को चेंज कर सकता है। फोर्स, फोर्स जो है वो किसी बॉडी की वेलोसिटी को चेंज कर सकता है। जैसे वो रेस्ट में है तो उसको मोशन दे सकता है, या मोशन में है तो अपोज अगर उल्टा दिशा, उल्टी दिशा से या उल्टी डायरेक्शन से काम कर रहा है तो वो उसको रोक भी सकता है। यानी जो फोर्स की जो टेंडेंसी है वो है चेंज इन वेलोसिटी। किसी बॉडी को की वेलोसिटी को चेंज करना उसका, अ, टेंडेंसी होता है। फोर्स चेंज, अगर वेलोसिटी में चेंज हो रहा है टाइम के साथ, तो वेलोसिटी में चेंज और कुछ जिस टाइम में कर देगा उससे क्या प्रोड्यूस होता है, एक्सेलरेशन। या ये कह सकते हो कि फोर्स बॉडी में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस कर सकता है। फोर्स बॉडी में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस कर सकता है, यानी उसकी वेलोसिटी को चेंज कर देना टाइम के साथ, उसी को एक्सेलरेशन बोलते हैं। और अगर मेरे, और अगर वेलोसिटी को अगर टाइम के साथ रिड्यूस कर रहा है तो उसको डिसेलरेशन बोलते हैं। तो फोर्स जो है वो किसी बॉडी में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस कर सकता है, यही उसकी टेंडेंसी है। चेंज इन वेलोसिटी, वेलोसिटी को चेंज करने का उसके अंदर टेंडेंसी होता है फोर्स को के अंदर। अब कोई कोई बॉडी इतनी बड़ी होती है कि हम उस पर कितना भी फोर्स लगाएँ, यानी एक्सटर्नल फोर्स लगाएँ, लेकिन उसमें मोशन नहीं आता है, उसमें मोशन नहीं आता है। जैसे इतना बड़ा, ये हमारा बहुत बड़ा ब्लॉक है मान लो लकड़ी का, उसका वजन 1000 केजी है। अब इतना बड़ा ब्लॉक है, अगर हम यहाँ से कुछ फोर्स लगाते हैं तो रेस्ट पे है, मान लो शुरू में रेस्ट पे है और ये मूव भी नहीं कर रहा है, तो यानी बाद में भी रेस्ट में रहेगा। तो रि-, कोई बॉडी रेस्ट में है तो उसमें चेंज इन वेलोसिटी हमारा जीरो आया। हम फोर्स लगा रहे हैं इधर से, इधर से हम खूब फोर्स लगा रहे हैं, लेकिन भाई हम उसको हिला भी नहीं पाए, यानी कि उसमें कोई वेलोसिटी में चेंज नहीं आया। इनिशियल भी रेस्ट में था, फाइनल भी रेस्ट में आया, तो यानी उसका एक्सेलरेशन जीरो हुआ, कोई भी एक्सेलरेशन प्रोड्यूस नहीं हुआ।
अब आप बोलोगे कि सर यहाँ कोई फोर्स नहीं लगा क्योंकि यहाँ पर तो एक्सेलरेशन ही नहीं प्रोड्यूस हुआ, यहाँ पे कोई वेलोसिटी में चेंज ही नहीं आया। करेक्ट, अगर इतनी बड़ी बॉडी को एक साथ देखोगे तो नहीं आया, लेकिन ये जहाँ पर हम फोर्स लगा रहे हैं अगर इसके एकदम पास वाले सरफेस पे देखो, जैसे हमने दीवार पर फोर्स लगाया तो जो आउटर लेयर है ना दीवार की सबसे पहली वाली लेयर, वो, वो दबती है, भले ही हमको आंखों से नज़र ना आए, भले ही हमको आंखों से नज़र ना आए, उस सरफेस पर मोशन होता है, ठीक है। और कितना मोशन होता है उस मटेरियल की एक क्वालिटी होती है जिसको बोलते हैं इलास्टिसिटी, उसके बारे में आगे आप पढ़ेंगे। उस पर डिपेंड करता है कि वो कितना दबेगा, कितना मोशन होगा। उसके एक इंटरनल प्रॉपर्टी होती है, उस पर भी डिपेंड करता है कि हमारा फोर्स उसको कितना दबा रहा है उस सरफेस को। तो या कभी-कभी बॉडी इतनी बड़ी होती है कि हम कितना भी फोर्स लगा लें उसमें मोशन नहीं आता है, उसकी वेलोसिटी में चेंज नहीं आती है, क्योंकि उस बॉडी का साइज बहुत बड़ा है। तो ज़रूरी नहीं कि फोर्स एक्सेलरेशन पूरी होल बॉडी में पैदा ही कर दे, वो उसके सरफेस के पार्टिकल में भी पैदा कर सकता है एक्सेलरेशन। तो एज ए होल बॉडी वो फोर्स का एक टेंडेंसी होता है, एक प्रयास होता है फोर्स का कि हम इसको एक्सेलरेट कर दें। कभी-कभी वो नहीं भी एक्सेलरेट कर पाता है होल बॉडी को, लेकिन इसका मतलब नहीं कि उस पर फोर्स काम नहीं कर रहा है। तो फोर्स की टेंडेंसी होती है बॉडी की वेलोसिटी को चेंज करना या उसमें एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करना या डिसेलरेशन प्रोड्यूस करना। समझ में आया? तो इसको बोलते हैं फोर्स का इफेक्ट। फोर्स का मेन काम है किसी बॉडी में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करना, उसकी कोशिश करना, प्रोड्यूस करने की कोशिश करना। और चलते हैं फोर्स के बारे में। तो जो फोर्स होते हैं, फोर्स, ठीक है, जब हम किसी बॉडी पर फोर्स लगाते हैं, ये हमारी बॉडी है, ये एक रिजिड बॉडी है, मतलब सॉलिड बॉडी कह सकते हो, ये एक रिजिड बॉडी है, मतलब सॉलिड बॉडी। रिजिड का अर्थ दूसरा होता है, ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी मोटा-मोटा समझिए कि ये एक सॉलिड बॉडी है। ये बॉडी कई, मान लो कई सिस्टम से मिलकर बनी है, जैसे, जैसे जैसे कह सकते हो नट बोल्ट से जुड़ी हुई एक कार जैसे खड़ी है, एक कार खड़ी है ऐसे, तो कार में पहिए लगे हैं, इनमें बोल्ट लगे हैं, शाफ्ट लगे हैं, बहुत से कंपोनेंट से मिलकर वो एक कार बनी है, ठीक है। लेकिन एज ए होल कार अगर ऐसे खड़ी है, उसको इंजन द्वारा एक्सटर्नल पावर नहीं दिया जा रहा है, तो इस इतनी बड़ी कार जो है वो, वो कई कंपोनेंट से जुड़ी होती है और दो कंपोनेंट जब जुड़ते हैं किसी भी कनेक्टिंग मेथड द्वारा, जैसे बोल्टिंग के द्वारा, शाफ्ट के द्वारा, कपलिंग के द्वारा, इसे जब जुड़ते हैं ना, तो इनमें इंटरनल फोर्सेस पैदा होते हैं। लेकिन अगर हम होल बॉडी को देखते हैं, होल बॉडी को, पूरी कार को देखते हैं, तो इनके अंदर जितने भी इंटरनल फोर्सेस हैं उनका नेट इफेक्ट जीरो आता है। यानी चाहे जितने भी इंटरनल फोर्सेस किसी बॉडी के अंदर हों, अगर उनका हम नेट इफेक्ट देखते हैं, नेट इंटरनल फोर्सेस का जो नेट इफेक्ट है वो हमारा जीरो आता है। ये न्यूटन्स के थर्ड लॉ से, से आ, मिलता है हमको। थर्ड लॉ भी शायद आपने कभी सुना ही होगा कि प्रत्येक मतलब एवरी रिएक्शन हैज एक्शन या एवरी एक्शन हैज रिएक्शन। तो इंटरनल जो हमारे फोर्सेस होते हैं उनका सम जीरो आता है किसी भी अगर होल बॉडी को हम देखते हैं तो वो अपने आप मूव नहीं करती। जैसे कार ये बन के खड़ी हो गई, अपने आप मूव नहीं करेगी, भले ही उसमें कितने भी अंदर फोर्सेस काम कर रहे हों, सबका नेट इफेक्ट जीरो आता है। इसको हम एक्सटर्नल पावर से ही मूव मूव कराते हैं। तो किसी भी बॉडी को अगर हम एज ए होल काउंट करते हैं तो उसमें लगने वाले इंटरनल फोर्सेस को हम काउंट नहीं करते हैं क्योंकि उनका नेट इफेक्ट जीरो आता है। ठीक है, ये बात भी याद रखना। हम सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस को ही काउंट करते हैं और उनका नेट इफेक्ट जानने का प्रयास करते हैं। अब फोर्सेस के बारे में थोड़ा और जानते हैं। ये हमारी रिजिड बॉडी है, वैसे ही सॉलिड बॉडी कह लो, और इसमें कई फोर्सेस काम कर रहे हैं external, F one, F two, F three, F four और एफ फाइव।
मान लो ये फोर्स काम कर रहे हैं, फोर्स की डायरेक्शन फिक्स होती है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स में डायरेक्शन होता है। जैसे आप किसी, आप अगर इस बॉल में ऐसे धक्का मारेंगे इस ओर तो वो उसी ही ओर जाएगी, ऐसा नहीं कि हमने ऐसे मारा तो ये ऐसे भाग जाएगी, ऐसे नहीं है। फोर्स का जिस ओर नेट इफेक्ट होगा वो उसी ओर मोशन करेगी। तो फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, हमेशा याद रखना। और इसका जो अब इतने फोर्स देखो इस बॉडी पर काम कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो जो नेट इफेक्ट आएगा सभी फोर्सेस का, नेट इफेक्ट जितने भी बाहरी फोर्स काम कर रहे हैं, एक्सटर्नल फोर्स काम कर रहे हैं, उनका जो नेट इफेक्ट होगा वो इनका सम होगा, लेकिन वेक्टर सम, उनको उनकी डायरेक्शन के साथ जोड़ा जाएगा, सीधा नहीं आप जोड़ सकते हो। जैसे, जैसे मान लो ये टेन न्यूटन, टेन फोर्स को न्यूटन में मेजर किया जाता है, अभी बताते हैं। तो अगर ये, ये मान लो टेन न्यूटन का फोर्स है, ये ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स है, ये थर्टी न्यूटन का फोर्स है, ये फोर्टी न्यूटन का फोर्स है और ये टेन न्यूटन का फोर्स है। तो ऐसा नहीं कि इस बॉडी पर लगने वाला जो नेट फोर्स है वो टेन प्लस ट्वेंटी यानी thirty, thirty sixty, sixty forty hundred और टेन ये वन हंड्रेड न्यूटन। गलत, हम नेट फोर्स में सीधे काउंट नहीं कर सकते, उसके लिए हमको इनको वेक्टर की तरह जोड़ना होगा, उसका नेट डायरेक्शन देखना होगा सभी का, तब उनको जोड़ना होगा। तो डायरेक्शन के साथ यानी वेक्टर के साथ जोड़ते हैं। समझ में आया? फोर्स को हमेशा वेक्टर के रिस्पेक्ट में जोड़ा जाता है। वेक्टर, जैसे वेक्टर पढ़ा है ना हम लोगों ने, तो वेक्टर के साथ यानी डायरेक्शन को लेकर ही उनका, उनका सम किया जाता है, नेट इफेक्ट निकाला जाता है, सीधा काउंट नहीं कर सकते हैं। जैसे आपने बोल दिया नेट इफेक्ट मतलब टेन ट्वेंटी थर्टी गलत है, इसका, इसका सम थर्टी न्यूटन नहीं आएगा। Vector force is a vector quantity, उसको वेक्टर्स की तरह ही जोड़ते हैं। और वेक्टर के बारे में आप लोग मास्टर हो, हमने वेक्टर के बारे में आपको खूब समझाया है, श्री, पूरी, पूरा एक प्लेलिस्ट बनाई है, तो आप उसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये बात आपको अच्छी तरीके से याद रखनी चाहिए कि जो फोर्स होते हैं उनको वेक्टर की तरह जोड़ते हैं। बाद में जो भी रिजल्ट आता है उसका मैग्नीट्यूड निकालते हैं नेट, तो वो होता है नेट मैग्नीट्यूड, और उसकी डायरेक्शन निकालते हैं कि जो रिजल्ट, कि जो नेट फोर्स का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन कैसा होगा सभी फोर्स अगर काम करेंगे तो।
ठीक है, फोर्स को न्यूटन में काउंट करते हैं, न्यूटन। ठीक है, ये इसकी, अ, इसका मतलब फोर्स का मात्रा कह, कह सकते हो। आगे चलते हैं, तो हमको एक चीज़ और मिला कि जो नेट फोर्स निकालते हैं हम किसी बॉडी पर, वो सभी जो एक्सटर्नल फोर्सेस हैं उनका वेक्टर सम होता है। ठीक, और अगर नेट एक्सटर्नल जितने भी नेट फोर्सेस हैं उनका अगर सम अगर हमारा अगर जीरो आ जाए तो इसका क्या मतलब हुआ, यानी वही बात है कि अगर नेट सारे फोर्स एक्सटर्नल, सारे बाहरी फोर्स, हमने पहले ही बोला कि इंटरनल फोर्स काउंट नहीं किया जाता है, वो एक, वो एक दूसरे को बैलेंस कर लेते हैं, उनको काउंट नहीं करते हैं। तो अगर सारे एक्सटर्नल फोर्सेस का वेक्टर सम, नेट फोर्स कह सकते हो, और उसका वैल्यू अगर जीरो आए, zero means not zero, means सारे फोर्स इस तरह से लगे हों कि वो एक दूसरे सबको बैलेंस कर लिया, उसका नेट इफेक्ट ये हुआ कि सारे फोर्स एक दूसरे को बैलेंस कर लिए हैं। जैसे इस बॉल को हम इधर से भी फोर्स लगाएँ टेन न्यूटन का और उधर से फोर्स लगा दें तो ये बॉल, ये बॉल हमारी बैलेंस हो गई, फोर्स में बैलेंस हो गई। तो ऐसा है तब क्या होगा, तो न्यूटन का फर्स्ट लॉ आ जाएगा वही कि अगर सारे नेट एक्सटर्नल फोर्सेस काम नहीं कर रहे हैं, कोई एक्सटर्नल फोर्स काम नहीं कर रहा है बाहरी, यानी सारे बाहरी फोर्सेस जितने भी काम कर रहे हैं एक्सटर्नल फोर्सेस, उनका नेट इफेक्ट अगर हमारा बैलेंस है, यानी नेट इफेक्ट हमारा कह सकते हो जीरो है, जीरो से कहा नहीं जाता है, force are balance not zero, they ऐसा नहीं कह सकते कि ये इस फोर्स ने इस फोर्स को कैंसिल कर दिया। कैंसिल करना क्या होता है, कैंसिल करना कुछ नहीं होता है, कोई फोर्स एक दूसरे को कैंसिल नहीं करता है, वो एक दूसरे को बैलेंस करता है। तो अगर नेट इफेक्ट एक्सटर्नल, मतलब एक्सटर्नल फोर्सेस का अगर नेट इफेक्ट अगर, अ, बैलेंस हो, यानी प्योर बैलेंस हो, यानी कि उसको जनरल लैंग्वेज में उसको जीरो बोल देते हैं अपनी ले-, जनरल लैंग्वेज में, तो ये कह सकते हो अगर नेट इफेक्ट अगर जीरो हो तो उसका मतलब क्या हुआ है कि अगर वो बॉडी रेस्ट में थी पहले तो रेस्ट में रहेगी, अगर वो बॉडी अगर किसी वेलोसिटी से मूव कर रही होती तो वो उसी वेलोसिटी से मूव करती रहेगी। ठीक है, तो ये है फोर्स का। अगर एक्सटर्नल फोर्स अगर हमारा जीरो है तो साफ चीज़ है कि अगर वो बॉडी रेस्ट में थी पहले तो रेस्ट में ही रहेगी, अगर वो मूव कर रही होती किसी कांस्टेंट वेलोसिटी से तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी v से ही मूव करेगी, क्योंकि उस पर नेट एक्सेलरेशन जीरो काम करेगा। चलते हैं, न्यूटन का फर्स्ट लॉ हो गया है, थोड़ा फोर्स के बारे में भी हम लोगों ने अच्छे से समझ लिया है। अब आते हैं न्यूटन के सेकेंड लॉ पर। न्यूटन का सेकेंड लॉ बोलता है कि किसी भी बॉडी पर जो एक्सटर्नल फोर्स जो काम करता है वो उस, उस बॉडी के मोमेंटम, मोमेंटम जो होता है, मोमेंटम के टाइम रेट, टाइम डेरिवेटिव के इक्वल होता है। यानी the rate of change of momentum of any body is nothing but is the external force. External force, net external force कह सकते हो, यानी अगर बहुत से फोर्स काम कर रहे हैं उस बॉडी पर तो सभी का जो नेट एक्सटर्नल फोर्स है वो क्या होता है, पूरी बॉडी का जो जो ये मोमेंटम होता है, लीनियर मोमेंटम, उसका टाइम डेरिवेटिव होता है। मोमेंटम किसी बॉडी का जो होता है वो होता है डी, तो ये है टाइम रेट चेंज जो है, मोमेंटम किसी बॉडी का होता है उस बॉडी का मास और उस बॉडी की velocity M V, momentum, linear momentum कह सकते हो। लीनियर मोमेंटम जो किसी बॉडी का होता है तो आप लोग जानते होंगे, लीनियर मोमेंटम जो होता है किसी बॉडी का वो होता है हमारा ये P equal to M V, mass into velocity. Mass, किसी बॉडी का मास जो होता है वो उसकी प्रॉपर्टी है, उसको किलोग्राम में देखते हैं। तो ये है आपका न्यूटन का सेकंड लॉ। न्यूटन का सेकंड लॉ बोलता है कि किसी बॉडी पर काम करने वाले सारे फोर्सेस का जो नेट इफेक्ट होता है वो होता है उसका मोमेंटम जो होता है उसका टाइम डेरिवेटिव। जरा इसको और थोड़ा खोलो तो क्या आ जाएगा, ये, ये आ जाएगा D M by D T, यही तो आप पढ़े ना, और plus M D V by D T, derivative of the two, two product है ना, two item in product, net external force. ये समझ में आया एकदम? ये न्यूटन का सेकंड लॉ चल रहा है। अगर बॉडी हमारी एकदम रिजिड है, एकदम सॉलिड है, और वो बॉडी के मास में टाइम के साथ कोई, कोई, अ, इफेक्ट नहीं आ रहा है, जैसे ये डस्टर, अब ये डस्टर मतलब टाइम के साथ ऐसा ही रहेगा, इसको चाहे से थोड़ा मूव कराओ तो, या ये बॉल कह सकते हो मूव कर रही तो बॉल में टाइम के साथ उसके मास में कोई, कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो अगर बॉडी अगर प्योर रिजिड टाइप की है, प्योर सॉलिड टाइप की है, तो उसके मास में टाइम के साथ कोई चेंज नहीं आएगा, उसका मास कांस्टेंट रहेगा। तो अगर बॉडी जो है वो प्योर सॉलिड है, मतलब सॉलिड बॉडी है, अगर सॉलिड बॉडी है तो उसका मास में टाइम के साथ कोई चेंज नहीं आएगा, यानी ये पार्ट हो गया आपका जीरो। तो नेट जो उस बॉडी पर जो नेट एक्सटर्नल फोर्सेस काम का, जितने भी एक्सटर्नल फोर्सेस हैं उनका नेट जो काम करेगा फोर्स, उनका जो ब-, रिजल्ट जो आएगा टोटल वो होगा आपका ये पार्ट आपका जीरो हो जाएगा और ये पार्ट बचेगा M D V by D T. But what is this? Change in time, velocity upon change in time. Time derivative of the velocity is nothing but the acceleration. तो ये आ गया आपका एम और एक्सेलरेशन ए, ये मास है जो किलोग्राम में नापते हैं, तो, तो एम और ये एक्सेलरेशन जो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में नापते हैं, ठीक है। तो एम नेट, सारे एक्सटर्नल फोर्सेस का जो नेट इफेक्ट आएगा वो होगा आपका एम ए, यानी mass into acceleration, mass into acceleration, या ये कह सकते हो। और ये नेट एक्सटर्नल फोर्स मतलब जितने भी फोर्स उस पर काम कर रहे हो उन सबका वेक्टर सम, सभी फोर्स, ये नेट एक्सटर्नल फोर्स मतलब जितने भी उस बॉडी पर, ये सॉलिड बॉडी है और इस पर बहुत से मान लो फोर्स काम कर रहे हैं, F one, F two, F three, ऐसे करके बहुत से फोर्सेस काम कर रहे हैं उस बॉडी पर, तो सबका जो वेक्टर सम निकालोगे वही आएगा ना नेट एक्सटर्नल फोर्स, यही होगा आपका मास इनटू एक्सेलरेशन। तो अगर सारे उस बॉडी पर फोर्स जो काम कर रहे हैं वो अगर एक दूसरे सबको बैलेंस कर लेते हैं आपस में तो ये जीरो हो जाएगा, यानी एक्सेलरेशन हमारा जीरो आ जाएगा। और एक्सेलरेशन जीरो का मतलब है कि d v by D T equal to zero, acceleration equal d v by D T आता है। और ये, और ये जीरो कब आएगा, तो या तो वेलोसिटी कांस्टेंट हो या वेलोसिटी हमारी जीरो हो।
तो अगर कोई बॉडी हमारी इस तरह मूव कर रही होती है कि या तो वो रेस्ट पे है और या तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रही है। अगर कोई बॉडी हमारी कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रही है तो उस पर लगने वाला एक्सेल, तो उसका एक्सेलरेशन जीरो होगा। तो उसका एक्सेलरेशन जीरो होगा तो इसका मतलब है कि उस पर जितना भी एक्सटर्नल फोर्स काम कर रहा है उन सबका नेट इफेक्ट जीरो होगा, यानी उन पर जितने भी फोर्स काम कर रहे हैं उनका वो एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे, यानी उनका वेक्टोरियल सम जीरो वेक्टर होगा। तो ये भी एक आपको, अ, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल बात मिली कि अगर कोई बॉडी इस तरह से मोशन कर रही है कि वो या तो रेस्ट पे हो या तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही हो, तो आप समझ जाते हैं कि उसका एक्सेलरेशन बॉडी का जीरो है। और जीरो एक्सेलरेशन का मतलब है कि उस पर काम करने वाले जितने भी एक्सटर्नल फोर्सेस हैं, जितने भी उस बॉडी पर एक्सटर्नल फोर्सेस लग रहे हैं, वो सब एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, यानी उनका वेक्टर सम जीरो आएगा। ठीक है, तो ये भी आपको एक अच्छा कॉन्सेप्ट मिला है, ये बहुत जगह यूज होता है। ये तो था सॉलिड बॉडी के लिए। सॉलिड बॉडी के लिए ये फार्मूला मिला, F net external equal to mass into acceleration. Mass को अगर किलोग्राम में देखो आप, मास को आप किलोग्राम में मेजर करो और एक्सेलरेशन जो है वो आप अगर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जो होता है उसमें मेजर करेंगे तो जो फोर्स आएगा वो आप न्यूटन में मेजर करेंगे। तो अगर मास को अगर एक किलोग्राम रखो और एक्सेलरेशन को, मास को अगर आप एक किलोग्राम रखो एम और एक्सेलरेशन जो ए है उसको एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर रखो, तो ये जो आपका जो फोर्स आएगा वो आएगा एक kilogram metre per second square, और इस क्वांटिटी को कहते हैं एक न्यूटन। तो न्यूटन जो होता है वो एक kilogram metre per second square होता है। ठीक है, ये याद रखना। मास को अगर किलोग्राम में मेजर करोगे और एक्सेलरेशन को मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में मेजर करोगे एम के एस सिस्टम में, तो जो फोर्स हम जो आता है हमारा वो वन न्यूटन में आता है, वो न्यूटन में आता है। और अगर मान लो हमारी जो बॉडी है या हमारा जो ऑब्जेक्ट है जिस पर हम फोर्स का कैलकुलेशन कर रहे हैं वो सॉलिड बॉडी नहीं है, वो सॉलिड बॉडी नहीं है, हो सकता है कि उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो लेकिन उसका मास कांस्टेंट ना हो।
मास जो है वो कांस्टेंट नहीं है, तब क्या करोगे? जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे किसी होल से बहता हुआ पानी या पाइप से बहता हुआ पानी, ये देखो ये एक पाइप था, पाइप के होल से ऐसे पानी निकल रहा है, पानी जो निकल रहा है उसकी वेलोसिटी फिक्स है, ये वेलोसिटी उसकी कांस्टेंट है, लेकिन जो मास है ना वो रिजिड नहीं है, जो मास है वो रिजिड नहीं है। तो अब इस पाइप से अगर आप किसी दीवार पर मारोगे पानी तो उस दीवार पर कितना फोर्स लगना चाहिए, यानी ये जो पानी निकल रहा है ये कितना फोर्स प्रोड्यूस कर सकता है। तो यहाँ पर हमारा वेलोसिटी कांस्टेंट है। इस कंडीशन में ये एग्जांपल देखो जरा, किसी पाइप से निकलता हुआ पानी, तो उस पानी में फोर्स है, वो कैसे मेजर करोगे? तो यहाँ पर हमारा वेलोसिटी कांस्टेंट है। मान लो उस पाइप के, अ, जो पाइप से जो पानी जो निकल रहा है उसका वेलोसिटी कांस्टेंट है, वो है v। तो अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो dv by D T कितना हो जाएगा? जीरो। किसी भी कांस्टेंट का टाइम मतलब डेरिवेटिव जीरो होता है, तो ये पार्ट आपका आ जाएगा जीरो। अब बचा ये पार्ट, तो, तो इस कंडीशन में आपका जो नेट एक्सटर्नल फोर्स, यानी अब नेट एक्सटर्नल फोर्स मतलब वो पानी कितना फोर्स प्रोड्यूस करेगा, एग्जाम्पल के तौर पर बता रहे हैं, तो वो आ जाएगा, ये पार्ट जीरो आ जाएगा, हो जाएगा ये केवल D M by D T, यानी time rate change of the mass, और ये वेलोसिटी कांस्टेंट। मास कितना निकलेगा पाइप से? अगर मान लो वेलोसिटी v है तो एक सेकेंड में ये पानी ऐसे ऐसे ये v distance तक आ जाएगा, और अगर पाइप का अगर एरिया A है क्रॉस सेक्शन तो वो A हो गया। तो टोटल जो मास होगा एक सेकेंड में कितना ये टोटल होगा, इसका वॉल्यूम, अगर ये पानी की धार एक सेकेंड में ऐसा ऐसा फिगर बनाएगी और उसका वेलोसिटी v है तो एक मतलब पर टाइम या पर सेकेंड कह सकते हो या जो भी टाइम लिया है वो v distance तक ट्रेवल करेगी, तो इसका वॉल्यूम कितना होगा, area into length A V. Volume पता हो गया तो टोटल मास कितना आ गया पर टाइम, ए वी और into rho density, where rho is the density. तो पर टाइम जो आया आपका, आ, मास चेंज, वो आया आपका ए वी रो। इसको आप और अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं तो फिर से देखिए, मैं इसको और इजी कर देता हूँ।
ये है पाइप, ये पाइप है, इसका क्रॉस सेक्शन जो ओपनिंग क्रॉस सेक्शन है वो है ए, ए मीटर स्क्वायर कह सकते हो, जिसमें भी आपको नापना हो। यहाँ पानी का या कह सकते हो जो भी पानी निकल रहा है उसका वेलोसिटी है v, ठीक है। तो टाइम dt, तो टाइम dt में वो कितना डिस्टेंस चलेगा? अगर वेलोसिटी v है तो मान लो हमने टाइम dt लिया तो आखिर वो पानी कितना डिस्टेंस तक ट्रेवल करेगा टाइम dt में? वो ट्रा-, वो ट्रेवल करेगा v dt तक, वेलोसिटी इंटू टाइम, उतनी ही दूर तक जाएगा। तो ये मान लो आपका पानी चलता चलता dt time में यहाँ तक आ गया और आपकी ये लेंथ हो गई v dt। ये सिलिंड्रिकल शेप रहेगा ऐसे जो भी, तो इसका वॉल्यूम कितना हो गया, यानी dt time में कितना मास निकला, तो, तो मास क्या होता है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। पहले वॉल्यूम देखो, ये है क्रॉस सेक्शन एरिया, ये है लेंथ, तो वॉल्यूम आ गया आपका ए वी डी टी, ये वॉल्यूम हुआ। और अगर इसमें हम डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दें तो वो आ जाएगा ए वी डी टी रो, यानी कि डी टी टाइम में टोटल इतना मास निकला। तो रेट ऑफ मास क्या होगा, ये इतना चेंज आया मास में, तो, तो rate of mass, rate of change of mass, तो डी टी को इधर ले आओ, तो rate of change of mass आ गया केवल ए वी और रो, वही बात हम जो पहले जो बताए थे। तो यहाँ पर रखो तो वी और ये ए वी और रो, यानी हमारा जो फोर्स आया वो आया A V square into rho, ठीक है। उसका मैग्नीट्यूड ये आएगा, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है उसके, तो उसका दोनों का जो डॉट प्रोडक्ट आएगा वो वन आएगा। वो वेक्टर में जब आप देखेंगे तो वो आएगा। तो अभी ये, अभी इसका अगर मैग्नीट्यूड निकालें फोर्स का तो आएगा ए वी स्क्वायर रो। तो अगर हम किसी पाइप जिसका क्रॉस सेक्शन ए है और उससे वी वेलोसिटी से अगर पानी निकल रहा है तो वो पानी टोटल इतना फोर्स लगाएगा ए वी स्क्वायर रो। अगर किसी जगह पर हम फेंकें, दीवार पर मारें या किसी के मुंह पे मारें <laughs> तो उस, उस, उसको इतना फोर्स फील होगा। ये पाइप का क्रॉस सेक्शन, ये वेलोसिटी जो भी पानी निकल रहा है, और ये पानी की density A V square rho. तो ऐसे भी हम फोर्स निकालते हैं, ठीक है। लेकिन रिजिड बॉडी के लिए ज़्यादा, ये तो है लिक्विड बॉडी के लिए, और रिजिड बॉडी के लिए simple F equal to mass fix होता है, और ये acceleration, net external force equal to M A, याद रखना है। ये तो रिजिड बॉडी के लिए है, लिक्विड बॉडी के लिए ऐसे। और मान लो कुछ ऐसा हो कि जहाँ मास भी चेंज हो रहा हो और वेलोसिटी भी चेंज हो रही हो, तो वो फिर हम दोनों चीज़ें रखते हैं, यानी इसको भी और इसको भी, ठीक है। तो हमको यहाँ से सेकंड लॉ, जो न्यूटन का जो सेकंड लॉ है, उससे हम एक्सटर्नल मतलब फोर्स कैसे निकालते हैं किसी बॉडी का, वो अगर हमको किसी बॉडी का अगर एक्सेलरेशन पता हो, किसी बॉडी का मास पता हो और वो बॉडी किस एक्सेलरेशन से मूव कर रही है, तो हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं कि उस बॉडी पर कितना फोर्स काम कर रहा है। या अगर किसी बॉडी पर हम फोर्स लगाएं, नेट एक्सटर्नल सभी जो बाहरी फोर्स हैं उनका नेट जो लगाएं, तो उस बॉडी का अगर मास एम है तो हम पता कर सकते हैं कि वो बॉडी किस एक्सेलरेशन से मूव करेगी। समझ में आया? तो ये तो हुआ हमारा न्यूटन का सेकेंड लॉ, ठीक है। I think ये भी आपको समझ में अच्छे से आ गया। अब हम लास्ट पढ़ रहे, पढ़ रहे हैं लास्ट, अ, लॉ, न्यूटन का थर्ड लॉ। न्यूटन का थर्ड लॉ क्या है? ये वॉल है, मान लो न्यूटन का थर्ड लॉ हम पढ़ने जा रहे हैं, ये वॉल है, है ना। हमने एक बॉल ऐसे यहाँ से फेंकी और यहाँ पर उसको मारा, ठीक है, ऐसे मार के बॉल यहाँ पर मारा हमने दीवार पे। तो अगर ये बॉल दीवार पे फोर्स, ये देखो ये दीवार है और इस, इस बॉल के चलते अगर इस दीवार पर फोर्स लगा एफ, इस डायरेक्शन में बॉल ने फोर्स लगाया, हमने बॉल को फेंक के मारा और बॉल ने इस दीवार पर फोर्स लगाया एफ, तो उस बॉल पर दीवार भी उसी डायरेक्शन में, लेकिन जस्ट अपोजिट में, डायरेक्शनल अपोजिट, मतलब अगर इस, अगर ऐसे बॉल ने फोर्स लगाया तो दीवार भी वापस उसी बॉल पर फोर्स लगाएगी एफ, अपोजिट डायरेक्शन, इस डायरेक्शन।
सेम क्वांटिटी का फोर्स लगाएगी लेकिन अपोजिट डायरेक्शन। Every action has the same reaction, ये है न्यूटन का थर्ड लॉ। अगर एक बॉडी दूसरी बॉडी पर फोर्स एफ लगाएगी तो वो बॉडी भी, वो बॉडी भी उस बॉडी पर अपोजिट डायरेक्शन में सेम मैग्नीट्यूड का फोर्स लगाएगी। ये न्यूटन का थर्ड लॉ है। ठीक है, ये तो बहुत आसान लॉ है। और तो आपको ये तीनों लॉ समझ में आ गए हैं। अब हम इनके एप्लीकेशन नेक्स्ट एपिसोड से शुरू करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड से हम देखेंगे कि इनको अप्लाई कैसे करते हैं रियल लाइफ प्रॉब्लम में। ठीक है, तो तब तक के लिए ध्यान से इसको पढ़िए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। ठीक है।